दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan में आपका स्वागत है। मैं हूं Urmilesh. अब तक हमारे सत्ताधारी और हिंदुत्ववादी आए दिन सावरकर को वीर बता बताकर उनके महिमा मंडन और महात्मा गांधी के बराबर नहीं तो आसपास रखने की जोरदार कोशिश करते आ रहे हैं। लेकिन राहुल गांधी ने भारत जोड़ो पदयात्रा के अपने महाराष्ट्र पड़ाव में सावरकर के बारे में एक सच बोलकर सत्ताधारियों और हिंदुत्ववादियों की कोशिशों में पलीता लगा दिया। अब इसका राहुल और उनकी पार्टी को राजनीतिक या चुनावी फायदा होगा या घाटा, इससे महाराष्ट्र में कांग्रेस, एनसीपी, शिवसेना का महाविकास अघाड़ी यानी जो उनका गठबंधन है वो कायम रहेगा या बिखर जाएगा, इस पर तरह-तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। पर यह बात सच है कि राहुल ने अपने, अपने बयान से सावरकर के बारे में एक बात साफ कर दी है कि वो चुनावी फायदे के लिए इतिहास के सच से कोई समझौता नहीं करेंगे। अपने बयान से राहुल ने एक बात और की है और वो ये कि वो इस बात को ज़्यादा तवज्जो नहीं देते कि उनके किसी ऐसे बयान से उनकी पार्टी के अंदर भी, खासकर महाराष्ट्र की जो उनकी यूनिट है, वो उनसे दुखी होगी, उनसे क्षुब्ध होगी या क्या करेगी। बहुत सारे महाराष्ट्र के नेता कांग्रेस पार्टी के भी दुखी और क्षुब्ध हैं। उनको लगता है कि इससे उनको महाराष्ट्र के एक तबके में घाटा होगा। दोस्तों, कुछ समय पहले देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा था कि सावरकर जी ने गांधी के कहने पर अंग्रेजी हुकूमत से माफी मांगी थी। जो लेटर राहुल गांधी ने दिखाया है वो माफी का है और उसके नीचे जिस वाक्य को उन्होंने पढ़ा वो उसका कोई बहुत मतलब नहीं है, क्योंकि उस समय बहुत सारे लोग, आ, लिखते थे ब्रिटिश हुक्मरानों के लिए कि आपका सेवक यानी सर्वेंट, ओबीडिएंट सर्वेंट। ये एक शैली थी उस समय की चिट्ठी पत्री जो जाती थी सरकारी हुक्मरानों के यहाँ। लेकिन वो जो माफीनामा है वो इंपॉर्टेंट है, उसका जो कंटेंट है वो इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, रक्षा मंत्री जी ने, रक-, मैं, मैं जब बात कर रहा हूं राजनाथ सिंह जी के पहले के बयान की, अब उनसे ये पूछा जाना चाहिए था जो उस समय कम लोगों ने पूछा कि क्या अंडमान जेल की अपनी सेल में बैठे सावरकर के साथ गांधी जी का कोई नियमित पत्र व्यवहार होता था, या बुलबुल ने सावरकर को किसी दिन अचानक गांधी जी के यहाँ पहुंचा दिया ताकि वो उनसे मशविरा कर लें कि अगर माफी मांगे तो कैसे मा-, माफी मांगे। माने एक कुल मिलाकर गजब है। रक्षा मंत्री ने इतिहास का एक नया आख्यान पेश कर डाला।
एक दौर में वाजपेयी सरकार ने सावरकर को भारत रत्न देना चाहा था, पर तत्कालीन राष्ट्रपति के आर नारायणन की असहमति के चलते वाजपेयी जी ने अपना विचार त्याग दिया। उस वक्त दो बातें सावरकर के भारत रत्न बनने के रास्ते में बाधा बन गई। पहली बात कि सावरकर महात्मा गांधी की हत्या के एक अभियुक्त थे और साक्ष्यों की थोड़ी सी कमी और कुछ तकनीकी कारणों से वो सजा से बच गए। और दूसरा कारण था कि ब्रिटिश हुकूमत से उनके कई बार माफी मांगकर जेल से शर्त छूटने का ठोस तथ्य था। ये बात सही है कि सावरकर संघ से संबद्ध नहीं थे, वो हिंदू महासभा से संबद्ध थे, लेकिन संघ के सभी संस्थापक सदस्य उनसे प्रभावित जरूर थे। संघ के अनेक लोग विचार के स्तर पर उनसे हमेशा संवाद करते रहते थे। इसलिए यह संयोग नहीं कि भारत में हिंदुत्व की राजनीतिक विचारधारा के प्रणेता जो समझे जाने वाले विनायक दामोदर सावरकर हैं, उनके प्रति आज के सत्ताधारियों का विशेष आकर्षण है और उनके पास विचारकों का सख्त अभाव है। सच्चाई यह है, स्वाधीनता आंदोलन से गहरी संबद्धता का संघ-भाजपा का न तो अपना कोई इतिहास है और न ही कोई चमकदार विरासत उनके पास है। ऐसे में जहां कहीं किसी को वे अपना थोड़ा भी नजदीकी देखते हैं, उसे अपनाने के लिए आतुर हो जाते हैं। और सावरकर तो निश्चय ही संघ-भाजपा की वैचारिकी के नजदीक ही नहीं, उसके प्रेरक भी हैं। दोस्तों, शुरुआती दौर में सावरकर और अपने सावरकर ने अपने संकीर्ण हिंदुत्ववादी विचारों के साथ स्वतंत्रता आंदोलन में अपने तई भाग लिया था, इसमें कोई दो राय नहीं। पर उनके व्यक्तित्व और कृतित्व पर विवादों की गहरी छाया हमेशा रही। ऐसे में सावरकर को उनके समकालीन विद्वानों ने कैसे देखा, समझा, ये जानना हम सब के लिए काफी उपयोगी होगा। आज हम NewsManthan में सावरकर के बारे में डॉक्टर बी आर अंबेडकर और सरदार वल्लभ भाई पटेल, भारत के पहले गृह मंत्री, उनकी चर्चा करेंगे, जिसको आरएसएस और बीजेपी एक बड़े आइकन के रूप में स्वयं मानते हैं। पटेल साहब ने जो बात कही थी वो महात्मा गांधी की नृशंस हत्या के कुछ ही समय बाद कही थी और 27 फरवरी 1948 को तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को लिखे पत्र में पटेल साहब ने कहा था कि सावरकर की अगुवाई वाली हिंदू महासभा का हाथ है इसमें और इसी की वजह से महात्मा गांधी की हत्या का षड्यंत्र रचा गया। ये बात सरदार पटेल ने कही थी। अब दोस्तों आते हैं कि उस दौर में एक तरह से समकालीन एक बड़े चिंतक डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने क्या कहा था इनके बारे में, सावरकर के बारे में, ये जानना बहुत जरूरी है।
यह जानने से एक फायदा और होगा कि राहुल गांधी जो बात कह रहे हैं सावरकर के बारे में, वो हिस्टोरिकल जो पर्सपेक्टिव है उसके, उसकी रोशनी में भी इसको हम देख, देख सकते हैं। अंबेडकर साहब के संपूर्ण वांग्मय के खंड 15 के भाग 3 का शीर्षक है, और याद कीजिए ये वांग्मय भारत सरकार ने छापा है, किसी प्राइवेट संस्थान ने नहीं छापा है। उसका शीर्षक है कि पाकिस्तान नहीं तो क्या। इस खंड के अध्याय 7 में एक लंबा अध्याय है, पाकिस्तान का हिंदू विकल्प। बाबा साहब ने इस अध्याय में सावरकर पर विस्तार से लिखा है। सावरकर और अंबेडकर दोनों का कार्यक्षेत्र बुनियादी तौर पर महाराष्ट्र था। अंबेडकर का जन्म सन उन्नीस सौ अठा-, सन, सन अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था और उनका निधन सन 1956 में हुआ। सावरकर का जन्म सन अठारह सौ तिरासी का और उनका निधन बाबा साहब के परिनिर्वाण के 10 साल बाद यानी सन उन्नीस सौ छाछठ में हुआ। बाबा साहब जीवन पर्यंत अपने विचारों को लेकर सक्रिय रहे, पर सावरकर माफी मांगकर जेल से बाहर आने और फिर गांधी जी की हत्या के अभियोग से मुक्त होने के बाद देश के बौद्धिक राजनीतिक जीवन में कभी सक्रिय नहीं रहे। वो रत्नागिरी और नासिक आदि में रहकर अपनी कुछ सामाजिक धार्मिक गतिविधियों तक सीमित रहे और, अ, उनके कई पक्षों पर, अ, मैं समझता हूं कि बाबा साहब ने चर्चा की है अपने लेख में, अपने उस अध्याय में। वो जिस तरह सावरकर की तस्वीर पेश करते हैं उससे साफ लगता है कि हिंदुत्व का ये पैरोकार निहायत आत्ममुग्ध और असहिष्णु किस्म का व्यक्ति था। आधी अधूरी चीजें पढ़कर बड़ी-बड़ी बातें करना और सिद्धांतकार बनने की उनमें अजीब जिद्द दिखती थी। वो निहायत कट्टरपंथी थे। सामाजिक न्याय और सकारात्मक कार्रवाई के उसूलों के प्रति सावरकर में एक तरह का दुराव था। राष्ट्र की उनकी धारणा बेहद संकीर्ण और संकुचित थी। डॉक्टर अंबेडकर राष्ट्रवाद की सावरकरी थीसिस को सिरे से खारिज करते हैं। वो उसे भारतीय राष्ट्र के लिए बेहद खतरनाक मानते हैं। इसके लिए वो सावरकर के भाषणों और पुस्तिकाओं को उद्धृत करते हैं, उसको लगातार कोट करते हैं। दिसंबर 1939 में कलकत्ता में आयोजित हिंदू महासभा के राष्ट्रीय अधिवेशन में दिए भाषण में सावरकर ने बार-बार हिंदुओं को राष्ट्र कहकर संबोधित किया। उनकी नजर में हिंदू और मुस्लिम दो अलग-अलग राष्ट्र हैं। इसे ही सावरकर की दो राष्ट्र की थीसिस कहा जाता है। बाबा साहब कहते हैं, मैं कोट कर रहा हूं, इस मामले में उनके विचारों में निरंतरता और स्थायित्व है। उन्होंने सन 1937 के हिंदू महासभा के अहमदाबाद अधिवेशन में भी इस बारे में महत्वपूर्ण वक्तव्य दिया और कोट करता हूं, ये स्वयं अंबेडकर ने कोट किया है, आज हिंदुस्तान को एकात्मक और सजातीय राष्ट्र नहीं कहा जा सकता, बल्कि इसके विपरीत यहाँ हिंदू और मुसलमान दो प्रमुख राष्ट्र हैं। सावरकर के भाषण के इस अंश को उद्धृत करते हुए डॉक्टर अंबेडकर लिखते हैं, ये बात सुनने में भले ही विचित्र लगे, पर एक राष्ट्र बनाम दो राष्ट्र के प्रश्न पर सावरकर और जिन्ना के विचार परस्पर विरोधी होने के बजाय एक दूसरे से पूरी तरह मेल खाते हैं। दोनों ही इस बात को स्वीकार करते हैं और न केवल स्वीकार करते हैं बल्कि इस बात पर जोर देते हैं कि भारत में दो राष्ट्र हैं, एक मुस्लिम राष्ट्र और एक हिंदू राष्ट्र। उनमें मतभेद केवल इस बात पर है कि इन दोनों राष्ट्रों को किन शर्तों पर एक दूसरे के साथ रहना चाहिए। श्री सावरकर मानते हैं कि मुस्लिम एक अलग राष्ट्र है, उन्हें सांस्कृतिक स्वायत्तता का अधिकार है, वह उन्हें अपना पृथक राष्ट्रीय ध्वज रखने की भी अनुमति देते हैं, पर इसके बावजूद वे मुस्लिम राष्ट्र के लिए अलग कौमी वतन की अनुमति नहीं देते। यदि वे हिंदू राष्ट्र के लिए एक अलग कौमी वतन का दावा करते हैं तो मुस्लिम राष्ट्र के कौमी वतन के दावे का विरोध कैसे कर सकते हैं? ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने वांग्मय खंड 15 पृष्ठ 131-32 पर यह बात कही है। डॉक्टर अंबेडकर ने वी डी सावरकर के हिंदुत्व, कथित राष्ट्रवाद और उनकी राजनीतिक वैचारिकी को भारतीय राष्ट्र राज्य की अवधारणा और समाज का विरोधी उसको बताया है। यही नहीं दोस्तों, उनका कहना था कि सावरकर का यह चिंतन भारत की सुरक्षा के लिए खतरनाक है। स्वयं बाबा साहब के शब्दों में ही पढ़िए, मैं कोट करता हूं फिर, यदि श्री सावरकर की एकमात्र त्रुटि उनकी असंगति होती तो यह कोई बहुत चिंता का विषय नहीं होता, लेकिन अपनी योजना का समर्थन करके वो भारत की सुरक्षा के लिए सबसे बड़ा खतरा पैदा कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि हिंदू राष्ट्र और मुस्लिम राष्ट्र के बीच शत्रुता के बीज बो देने के बाद वे एक साथ एक ही विधान के अंतर्गत एक ही देश में रहें। सावरकर यह क्यों चाहते हैं, इसकी व्याख्या करना कठिन नहीं है। श्री सावरकर को यह श्रेय नहीं दिया जा सकता कि उन्होंने कोई नया सूत्र ढूंढ निकाला है। श्री सावरकर के इस विश्वास को समझना कठिन है कि उनका सूत्र ठीक है या क्या है। उन्होंने स्वराज की अपनी योजना को पुराने ऑस्ट्रिया और पुराने तुर्की के नमूने या ढांचे पर आधारित किया है। उन्होंने देखा है कि ऑस्ट्रिया और तुर्की में एक बड़े राष्ट्र की छाया में अन्य छोटे राष्ट्र राज्य रहते थे जो एक विधान से बंधे हुए थे और उस बड़े राष्ट्र का छोटे राष्ट्रों पर प्रभुत्व रहता था। फिर वे तर्क देते हैं कि यदि वो ऑस्ट्रिया या तुर्की में संभव है तो हिंदुस्तान में हिंदुओं के लिए वैसा करना क्यों संभव नहीं। ये बात वास्तव में बड़ी विचित्र है कि श्री सावरकर ने पुराने ऑस्ट्रिया और पुराने तुर्की को नमूने या आदर्श के रूप में अपनाया। ऐसा लगता है कि श्री सावरकर का शायद, श्री सावरकर शायद ये नहीं जानते कि अब पुराना ऑस्ट्रिया और पुराने तुर्की बचे ही नहीं हैं। शायद उन्हें उन ताकतों का तो बिल्कुल ही नहीं पता जिन्होंने पुराने ऑस्ट्रिया और पुराने तुर्की के टुकड़े टुकड़े कर दिए। यदि वो अतीत की बातों का अध्ययन करने के बजाय उसकी जगह वो अगर बड़े शौकीन हैं अतीत के तो उनको वर्तमान पर भी ध्यान देना चाहिए था, जो उन्होंने नहीं दिया। चूंकि पुराने ऑस्ट्रिया और पुराने तुर्की ने जिस योजना को बनाए रखने पर भारी जोर दिया, उसी की वजह से उनका विखंडन हुआ और श्री सावरकर अपने हिंदू जगत से उसी योजना को अपनाने के लिए कह रहे हैं, जिसके अंतर्गत एक ऐसा राज स्थापित किया जाएगा जहां दो राष्ट्र एक ही विधान के अंतर्गत रहेंगे और जिसमें बड़ा राष्ट्र छोटे राष्ट्र को अपने अधीनस्थ रखने के लिए स्वतंत्र होगा। भारत के लिए ऑस्ट्रिया, चेकोस्लोवाकिया और तुर्की के विखंडन का इतिहास अत्यधिक महत्व का है और हिंदू महासभा के सदस्यों को उसे पढ़ने से बहुत लाभ होगा। अंबेडकर साहब ने ये बात अपने कलेक्टेड वर्क्स में 133, 134 पेज पर दोस्तों कही है। उसे पढ़ा जा सकता है, उसे समझा जा सकता है। बाबा साहब बहुत विद्वान और तर्कशील होने के साथ बौद्धिक रूप से बहुत विनम्र भी थे। सावरकर से गहरी असहमति के बावजूद वह उनकी बातों को सामने रखते हैं। उन्हें वो ये सलाह नहीं देना भूलते कि जनाब थोड़ा इतिहास तो पढ़ लो, इससे आपको लाभ होगा। डाॅक्टर अम्बेडकर यहां सावरकर और गांधी जी की तुलना भी करते हैं और गांधी को ऊपर और अलग श्रेणी में रखते हैं। उनके मुताबिक श्री गांधी इस मामले में श्री सावरकर जैसी बातें यानी बहुत उटपटांग बातें नहीं करते। वो स्वराज के लिए हिंदू मुस्लिम एकता पर जोर देते हैं। मार्च सन 1919 के रॉलेट एक्ट रॉलेट एक्ट विरोधी अभियान में उन्होंने सभा में आने वाले लोगों से समाज सत को समाज सद्भाव, खासकर हिंदू मुस्लिम एकता यानी धर्म के नाम पर एक दूसरे के विरुद्ध हिंसा न करने की प्रतिज्ञा उन्होंने कराई थी गांधी जी। इससे पता चलता है कि वो शुरू से ही हिंदू मुस्लिम एकता पर कितना जोर देते थे। हालांकि अन्य कई मुद्दों और विषयों पर वो गांधी जी के विचारों के घोर आलोचक रहे, यानी अंबेडकर साहब। हिंदू मुस्लिम एकता के गांधीवादी परिप्रेक्ष्य की उन्होंने जमकर आलोचना भी की। डाॅक्टर अम्बेडकर की नज़र में सावरकर की वैचारिकी भारतीय राष्ट्र के हितों के सर्वथा विरुद्ध है और उन्होंने ये बात साफ शब्दों में कही है। सावरकर ने शुरुआती दौर में एक एक स्वतंत्रता सेनानी के रूप में जो काम किया, उसके कुछ चमकदार पहलू जरूर थे, इसमें कोई दो राय नहीं। वह और उनके कई साथी जेल गए, लेकिन जेल प्रवास में वो टूटते नजर आए। भगत सिंह या असंख्य स्वाधीनता सेनानियों जैसा उनमें आत्मबल बिल्कुल नहीं दिखा। अंततः उनके संघर्ष का समापन माफीनामे से हुआ। बाद के दिनों में उन्होंने रत्नागिरी में कुछ सामाजिक कार्य करने शुरू किए। पतित पावन मंदिर उसी दौर में बनवाया। उनके व्यक्तित्व और कृतित्व के कई और पक्ष हैं, पर जो सबसे प्रमुख पक्ष है वो संकीर्ण हिंदुत्व की राजनीतिक विचारधारा के वो प्रणेता हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण पक्ष है। डॉक्टर अंबेडकर इस धारा को राष्ट्र के हितों के विरुद्ध मानते थे। दोस्तों, बाबा साहब के इस विचार से असहमत होने का आज कोई कारण नहीं है। इसलिए राहुल के बयान के बाद आ, मैं समझता हूं कि दिल्ली से मुंबई के कुछ अखबार नवीस और स्वघोषित सावरकर विशेषज्ञ जो कुछ लिख और बोल कर बता रहे हैं वो उसका कोई बहुत अर्थ नहीं है। राहुल ने सावरकर की आलोचना करके समूचे महाराष्ट्र में कांग्रेस का बंटाधार कर दिया, ऐसा वो कह रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनका कहना है कि सावरकर महाराष्ट्र के लोगों के आइकन हैं। निस्संदेह मैं मानता हूं कि सावरकर महाराष्ट्र में कुछ लोगों के लिए आइकन हैं, खासतौर पे संकीर्ण हिंदुत्ववादियों और उच्च वर्णीय लोगों, खासकर चितपावन और कोंकणी ब्राह्मण समुदाय के बीच वो आइकन हो सकते हैं, पर महाराष्ट्र के आम लोगों के बीच एक से एक बढ़कर आइकन है। अंबेडकर, ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले और शिवाजी महाराज से बढ़कर महाराष्ट्र की आवाम का भला और कौन आइकन हो सकता है। इसलिए जो चीजें, जो बातें, जो ये हमले राहुल गांधी पर कुछ कथित अखबार, आ, कुछ कथित एक्सपर्ट्स कर रहे हैं, उसका दोस्तों आज कोई मतलब नहीं है। और सच यह है कि राहुल गांधी अगर चाहते तो और ज़्यादा आइडियोलॉजिकल डिबेट इनिशिएट कर सकते थे, क्योंकि हिंदुत्व की जो विचारधारा आज देश के लिए खतरा बनी हुई है, कहीं न कहीं उसका स्रोत, उसके जो प्रणेता हैं वो निश्चित रूप से सावरकर हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। और यही कारण है कि आरएसएस बीजेपी सावरकर को आज अपने एक, एक महान चिंतक विचारक के रूप में पेश कर रही है और इसलिए राहुल गांधी के बयान से वो सचमुच आहत है, क्षुब्ध है और उन पर हमले पर हमले कर रही है। तो इस इन शब्दों के साथ दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।